Subscribe the channel and press the bell icon for upcoming videos. Hello friends, welcome to my channel Pharmacology Concepts by Rajesh Choudhary, and in this video I will discuss about the organic chemistry of the quinoline. तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे क्विनोलिन्स के बेसिक organic chemistry के बारे में, जो कि heterocyclic compounds हैं। ये टॉपिक आपके B Pharm fourth semester organic chemistry three unit number fourth का ही पार्ट है। And if you want to watch my previous videos regarding the organic chemistry, medicinal chemistry or the pharmacology for the B Pharm 4th semester, you can check description box below or by using this link. So now let's discuss about the topic. So quinoline, तो बेसिकली quinoline एक तरीके से फ्यूज्ड रिंग है आपके बेंजीन का और पायरिडीन का। तो ये आपके बेसिक स्ट्रक्चर है quinoline का, जिसमें आपके नेप्थलीन डेरिवेटिव हैं, बस इसमें एक तरीके से यहाँ पे एन है, एक सी की जगह पे एन है, बाकी नेप्थलीन जैसा ही है। बाकी इसके जो फंक्शंस हैं वो भी नेप्थलीन जैसा ही होंगे। तो बात करें इसके बेसिक नॉमेनक्लेचर की, मतलब इसके जो बेसिक नॉमेनक्लेचर क्या होंगे, ये होगा वन एजा नेप्थलीन। इस वन पोजीशन पे एजा है मतलब नाइट्रोजन है, इसलिए आपका वन एजा नेप्थलीन भी बोल सकते हैं। और ये बेंजीन और पायरिडीन का कॉम्बिनेशन है फ्यूज्ड, इसलिए हम बेंजो बी पायरिडीन भी हम बोल सकते हैं। ठीक है, नंबरिंग देखिए one two three four five six seven eight, इस तरीके से नंबरिंग होगा। क्लियर है। अब ये फ्यूज्ड एरोमेटिक heterocyclic compounds हैं, ये वीक बेस होते हैं। अब इनका जो प्रेजेंस है बहुत सारे एल्कलॉइड में होते हैं, जो किनो quinoline एल्कलॉइड्स हैं उनमें ये प्रेजेंस होते हैं। बात करें Synthesis की, तो पहला है आपका स्क्रैफ quinoline synthesis, जो कि इंपॉर्टेंट है, जिसमें हम यूज़ करेंगे एनिलिन एज ए प्रिकर्सर। ये आपका एनिलिन है और ये आपका ग्लिसरॉल। ठीक है, C H two O H, C H O H, C H two O H. ठीक है, ये इसका बेसिक है। अब इसमें जो बेसिकली हम आ, जो है ये आपका एच टू फोर और एफ एस फोर के सामने कराएंगे, आपके नाइट्रोबेंजीन के प्रेजेंस में हीट करेंगे तो ये बनेगा आपका quinoline. क्लियर। नेक्स्ट है जो आपका डोवनर मिलर Synthesis, जिसमें हम भी एनिलिन करेंगे और इसमें हम यूज़ करेंगे alpha beta unsaturated carbonyl compounds. ये आपका alpha beta unsaturated carbonyl compounds हैं। अब इसमें हम एसिड यूज़ करेंगे तो इसमें बनेगा आपका two three four derivative of the quinoline. ठीक है, ये क्लियर है। यहाँ पे आपका पॉइंट अप होगा और ये जो R one R two R three है यहाँ पे आपके अटैच्ड होंगे इस तरीके से। ठीक है, यहाँ पे आपका बॉन्ड बनेगा, यहाँ पे आपका बॉन्ड बन जाएगा और यहाँ पे बॉन्ड बनेगा। क्लियर है। अब आते हैं नेक्स्ट है आपका फ्राइड लेनर लैंडर Synthesis, जिसमें हम यूज़ करेंगे टू एमिनो बेंजल्डिहाइड। ये आपका बेंजीन है, ये सी एच ओ है इसलिए ये बेंजल्डिहाइड, इस टू पे अमीनो है, टू एमिनो बेंजल्डिहाइड, और यही आपका एसिटल्डिहाइड C H three C H O. तो यहाँ पे एच टू निकलेगा, यहाँ बाइंड करेगा और ये जो है रिंग आपस में जुड़ जाएंगे और बनेगा आपका quinoline. फिर नेक्स्ट है फ्रॉम the indole, तो ये इंडोल है, इसको रिंग को एक्सपेंड करेंगे with the help of chloromethylene and C H three L I, तो ये बनेगा quinoline. फिर नेक्स्ट है Chemical Reactions हैं, इसमें भी आपके इलेक्ट्रोफिलिक रिएक्शंस होंगे, एडिशन रिएक्शंस होंगे, मीन्स आपके फेवर्ड होंगे इस पोजीशन पे। यहाँ पे आपके जो एल्किल हेलाइड है, एन मिथाइलेशन होगा तो यहाँ बनेगा N one methyl quinolinium iodide और यहाँ बनेगा आपका क्विनाजोलियम साल्ट एच के प्रेजेंस में। फिर आप क्या आते हैं इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस, ये होगा आपका सी फाइव और सी एट पोजीशन पे फेवर्ड होंगे, बाकी पे नहीं होंगे। तो ये बनेगा सल्फोनेशन बनेगा आपका, ये फाइव पोजीशन है, ये एट पोजीशन है, ये one two three four five, तो फाइव, ठीक है। ये quinoline five sulphonic acid, quinoline eight sulphonic acid, यहाँ पे होगा ब्रोमिनेशन में होगा तो ये बनेगा आपका किनो फाइव ब्रोमो Quinoline, ये एट ब्रोमो Quinoline, यहाँ पे फाइव नाइट्रो नाइट्रो Quinoline और एट नाइट्रो Quinoline, ठीक है, आपके नाइट्रेशन पे। बात करें रिडक्शन पे, जाहिर सी बात है यहाँ जो हाइड्रोजन जो बॉन्ड्स हैं वो ब्रेक होंगे और हाइड्रोजन ग्रुप ऐड होगा, तो इसमें हम बन सकते हैं आपका two two one two three four tetrahydro quinoline, यहाँ से पूरे बॉन्ड निकल जाएंगे, या फिर इससे फिर निकलेगा तो बनेगा five six seven eight tetrahydro quinoline. फिर नेक्स्ट है oxidation with help of K M N O four potassium permanganate, तो ये आपका बॉन्ड ब्रेक होगा और ये बनेगा आपका इस तरीके से pyridine two three dicarboxylic acid, फिर ये बनेगा आपका निकोटिनिक एसिड इस तरीके से, यहाँ पे एक ग्रुप निकल जाएगा बाय the डीकार्बोक्सिलेशन। तो ये आपके बेसिक रिएक्शंस हैं। अब आते हैं नेक्स्ट है आपका nucleophilic addition reactions, substitution reactions, इसमें आपके फेवर्ड होंगे टू पोजीशन पे, तो ये बनेगा आपका टू एमिनो Quinoline, ठीक है, आपके पिरिडीन की तरह। अब आते हैं इसके बेसिक यूज़ पे, तो इसको यूज़ जो है हम एज ए एंटी मलेरिया, मतलब इनका जो रिंग है वो आपके एंटी मलेरिया ड्रग्स में आपके Quinoline है, सिनकोनिन है, प्राइमाक्विन है, इनमें होते हैं, या फिर एंटी प्रोटोजोल में आपके क्विनाडोक्लोर में, या फिर एंटीसेप्टिक में, एनेस्थेटिक में जैसे कि Quinoline है, या फिर एंटी एच आई वी सेक्विनावीर में, या anti U T I like norfloxacin में ये रिंग्स प्रेजेंस होते हैं। So this is the basic organic chemistry of the quinoline. And इसका जो नोट्स हैं आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हैं। And if you like my videos please press the like button, share with your friend, and any feedback please comment in the comment section that motivates me for the upcoming videos. In last, thank you, keep watching.